यह देखिए इस तरीके के हमारी यह टोपी बन रही है आज मैं टोपी बना रही हूँ धागे को डबल फोल्ड करके यह देखिए डबल फोल्ड करके सौफ अंदे डालूंगे झालूंगे बना रही है इसी तरीके से इसमें हम सौ फंदे डाल लें दो लाइन उल्टी उल्टी हमने यह बिन लिये हैं यह देखिए अब बीस फंदे बिन लूंगे उल्टी छे फंदे यह बुन लिये हैं साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, चोद, पंद्र, शूल, शत्र, ठार, उन्नीस, बीस बीस फंदे उल्टे बिन लिये हैं अब साथी फंदे सीधे बिन लूंगे भागा पीछे ले लिया है, अभी साथी फंदे सीधे बिन लूंगे बीस फंदे उल्टे इधर बिने हैं, बीच में यह साथी फंदे हमने सीधे सीधे बिन दिये हैं अब बीस फंदे इधर चोड़ रखें, अब इनको बिना बिने चोड़ देंगे बीस फंदे इधर के भी छोड़ देंगे, और बीस फंदे इधर के भी छोड़ देंगे बीच के जो साथी फंदे हैं, इनको बिनते हुए उपपर को ले जाएंगे साथी फंदे, उल्टे उल्टे हमने ये बिन लिये हैं, इधर के भी फंदे हम छोड़ देंगे बीच के साथी फंदे, एक सिलाई उल्टे और एक सिलाई सीदी करके भी जाएंगे चार लाइन, हमने ये बीच में जो साथी फंदे थे, ये चार लाइन भी लिये हैं ये देखी, चार लाइन भी लिये, दो फंदे ये बिना भुने हुए छोड़ राखें दो फंदे यहांचे छोड़ दूंगी, बाकी उल्टी शलाई पूरी बुन लोंगे उल्टी लाइन पूरी हो गई है, दो फंदे ये इधर से भी छोड़ देंगी, बिना भुने भुने हुए झाल देजा भुने किंगो एफ चोड़ दूरी वेजी कर दो भुने हुए तबहुत दूंग noi एंगो ग ऑढे हुए पूरी हो गई दो फंदे बिना बुने हुए फिर छोड़ देंगे दो पहले शिलाई में छोड़ रखे हैं दो इस शिलाई में छोड़ देंगे यहां पर चार फंदे हो गए हैं वाकि उल्टी शिलाई पूरी बिन लेंगे दो फंदे इस सलाई में भी छोड़ देंगे इसी तरीके से उपर को बिनते हुए जाएंगे दो फंदे इधर से और दो फंदे इधर से छोड़ते हुए जाएंगे दो इधर से छोड़ देंगे तो इधर से बागी सिलाई को उपर को बिनते हुए जाएंगे देखिये इस तरीके का हमारा है बन रहा है 16 फंदे इधर छोड़ दिये हैं 2-2 करके 16 फंदे इधर अब जो हमने ये 2-2 करके छोड़े थे इन्हें 2-2 करके हम बिल लेंगे ये देखें पहली लाइन में जैसे ये 2 छोड़ रखें अब इस टाइम इन्हें बिल लेंगे बाकी उल्टी लाइन उल्टी बिल लेंगे जो ए 16 फंदे इधर हैं 2 फंदे इधर से भी ले लेंगे बाकी लाइन सीधी बिन लेंगे दो फंदे फिर इधर से ले लेंगे इसी तरीके से दो दो फंदे करके इधर से बिनते रहेंगे और दो दो फंदे इधर से हर सिलाई में दो फंदे इधर के और दो फंदे इधर के बिनते हुए रहेंगे इस तरीके के हमारी टूपी बन रहे है इधर भी और इधर भी 16-16 फंदे होने तक हम दो दो फंदे छोड़ते गए और बीच में 28 फंदे 28 फंदे होने के बाद हम दो दो फंदे दो इधर से और दो इधर से लेते बिजा रहे हैं इस तरीके के हमारा बन रहे है यह देखें यह पुरा बन गया है अब इसे हम सिल देंगे यह देखें इस तरीके से इसे हम शिल देंगे लिस्तरी विससे, सिल्वे विस्तरी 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 इसी तरीके से इसे पूरा यहां तक हम सिल देंगे पूरे यहां तक हम इसे इसी तरीके से सिल देंगे इस तरीके से यह पूरा सिल दिया है यह देखे इस तरीके से बन रहा है अब 20 पंदे जो इधर के हैं यह इसके साथ मैंने बिन दिये हैं इधर के अब इस सिलाई में अब इधर वाली शिलाई में यहां से जो 20 पंदे छोड़े थे यह 20 पंदी भी इसी में एड़ कर लोगे यह देखे इस तरीके से हमारी कैप बन रही है 12 पंदों का मोड अलखा है फिर 4 पंदे उल्टे फिर 12 पंदों का मोड फिर 4 पंदे उल्टे फिर 12 पंदों का मोड इस तरीके से पूरी लाइन बना रखी है चार लाइन हमने यह बना दिये है एक, दो, तीन, चार अब इसके बाल फिर दुबारा से वही रिपीट करेंगे जो नीचे किया था देखिए किस तरीके से मैंने मोड अलखा है इसमें आपको बताती हूँ पहले 2 पंदे उल्टे बिन रखें, 2 पंदे उल्टे फिर 6 पंदे खोल रखें, 3, 3, 6, 6 पंदे फिर जो आगे के पंदे थे इस तरीके से पीछे को ले रखें हैं, जो पीछे के थे वो आगे से ध्यान से देखिएगा फिर ये 6 पंदे हमें सीधे बिन लेने हैं, एक, 2, 3, 4, 5, 6 इसी तरीके से 6 पंदे हम फिर निकालेंगे फिर पीछे वाले पीछे को ले रखें हैं इस तरीके से और जो आगे के फंदे हैं ये पीछे को ले रखें ये देखें इस तरीके से फिर ये फंदे हम इसी शिलाई में डालेंगे फिर ये 6 पंदे हम सीधे सीधे बिल लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, ये देखेंगे बारा फंदे हमने ये बीज में मोडा लखा है अब चार फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे इसी तरीके से फिर 6 पंदे ये निकाल देखें पिर फंदे इस सिलाई में ले रही हूं और तीन फंदे इस सिलाई पिर इस सिलाई के फंदे इसी में डाल देखेंगे ये देखेगा अब ये 6 पंदे हम सीधे बिल लेंगे एक, दो, तीन, चार, पान, छे छे, छे फंदे ये बुन ले हैं फिर ये छे फंदों का फिर इसी तरीके से फिर मो डालेंगे फिर इन तीन फंदों को इसी सिलाई में डालेंगे फिर इनको सीधे सीधे बिल लेंगे एक, दो, तीन, चार, पान, छे इस तरीके का हमारा ये मोड बन रहा है बारा फंदों का मोड ये है फिर बीच में चार उल्टे, फिर बारा फंदों का मोड फिर चार फंदे उल्टे, फिर चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार फिर छे फंदे, फिर निकाल लेंगे आगे वाले फंदे इस तरीके से ले दियूँ, ये तीन फंदे इस में लेरें, फिर इन फंदों को इस सिलाई में डाल देंगे अब चे फंदे सीधे बिन लेंगे एक, दो, तीन, चार पान, छे छे फंदे इस बुण लेए, छे फिर इन फिर निकाल लेंगे तीन, तीन, इस सिलाई अब चे फंदों को सीधे बिन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पान, छे ये देखें इसी तरीके से हमने नीचे भी किया है दो फंदे उल्टे बिन रखे हैं बारा फंदों का मोड, फिर चार उल्टे, फिर बारा फंदों का मोड, फिर चार उल्टे, फिर बारा फंदों का मोड इसी तरीके से फिर चार लाइन बिन लेंगे फिर चार लाइन बिन बिन लेंगे फिर यही डिजाइन डालेंगे यह देखिए, आठ लाइन हमने सीधी बिन रखिए हैं, उसके बाद 12 लाइन का मोड आल लखा है, दो फंदे उल्टे, यह देखिए, दो मोड हमने बना लिये हैं, चार लाइन में हमने यह दूसरा मोड बनाया है, अब आठ लाइन में तीसरा मोड बनाऊंगे, आठ लाइन हो गए हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, अब आठ लाइन में हम यह तीसरा मोड बनाएंगे, तीसरा मोड भी उससी तरीके से बनाएंगे, दो उल्टा बिल लेंगे धागे को पीछे करके छे पंदे निकाल लेंगे फिर ये छे पंदों को सीधे सीधे बिल लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांस, छे, छे पंदे बिल लेंगे फिर ये छे पंदों को फिर चोड़ेंगे इस तरी किसे से फिर ये फंदों को इसमें डालाएंगे ये देखिएगा छे फंदे ये फिर सीधे बिल लेंगे इनको एक, दो, तीन, चार, पांस, छे, ये देखिएगा बारब फंदों का ये हमारा तीशरा मोड बन लेंगे फिर चार फंदे उल्टे लेंगे फिर इसी तरीके से छे फंदे निकाल के जैसे अभी हमने इस मोड में किया इसी तरीके से पूरी लाइन कल लेंगे ये देखिए, तीन मोड हमारे बन गए हैं चार लाइन में हमने ये मोड बना रखा है, चार लाइन में ये अब बारा लाइन हमारे ये हो गए हैं तीन मोड हमने बना दिये हैं, अब हम इसे सिधा-सिधा बिनेंगे बारा लाइन के बार अब इसे सिधा सिधा उपर को बिल लेंगे टोपिया अब ये पूरी हो गई है ये देखिए तीन हमने मोड बनाए है इसमें इसके बार 20 लाइन हमने सिधे बुन दिया है उपर को 20 लाइन अब ये पूरी हो गई है अब ये सुई में देखिए ये फंदों को हम सुई में रखेंगे इस तरीके से सारे फंदों को हम सुई में रख लेंगे एक इस तरीगे से हमने ये पूरे फंदे सुई मेलेली एक झाल झाल इस तरीके से हमने ये सारे फंदे बंद कर दिये अब इसे नीची को हम सिल देंगे इस तरीके से पूरे हम सिल देंगे इस तरीके से हमेशे सिल रहे हैं इस तरीके से पूरे हम सिल देंगे तो फिल हमने सिल दी है उपर से इस तरीके का फूल की तरह बन रहा है एक हिस्सा हमारा ये पूरा हो गया है अब ये देखे दूसरे हिस्से में हमने नब्वे फंदे डाले हैं नब्वे फंदे डाले हैं उसके बाद चार शिलाई उल्टी उल्टी भीनी हैं ये देखे चार शिलाई उल्टी उल्टी बिनके 15 शिलाई हमने सीधी बुन दी हैं सीधे बुनके अब हम इसी तरीके से मोड बनाएंगे जो हमने ये टोपी में बनाया है इसी तरीके का इसमें भी मोड बनाएंगे दो फंदे उल्टे फिर तीन छे छे फंदे चोड़के द्यान से देखेगा पीछले वाले फंदे आगे उठारियों और आगे वाले पीछे ये देखे अब इन फंदों को हम इसमें डाल दाएंगे फिर ये छे फंदे सीधे बुन देंगे दो तीन चार त्वान छे चार फंदे उल्टे एट दो तीन चार चार पंदे उल्टे बार दो दो अब पीछले वाले फंदे इसमें डालेंगे और आगे वाले इसमें इन तीन फंदों को इसमें डाल लेंगे अब इनको सीधे-सीधे बिन लेंगे आब इन 6 फंदे सीधे बुन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पान, चार 12 फंदे ये सीधे-सीधे बिल लेंगे चार फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार चार फंदे उल्टे बिने, फिर 12 फंदों का इसी तरीके से मोड बनाए 6 फंदे निकालेंगे एक, दो, तीन, अबे 6 फंदों को हम सीधे-सीधे बुन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पान, चार, फिर ये 6 फंदे फिर निकालेंगे 6 फंदे निकाल दे हैं, तो इन फंदों को, तीन फंदे इसमें, तीन फंदे इसमें निकालेंगे अब ये तीन फंदों को इसमें डालेंगे फिर ये 6 फंदे बिन लेंगे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, ये देखें बारा फंदों को मोड़, बारा फंदे ये, बारा फंदे ये, बीच में चार फंदे उल्टे बनाए हैं फिर चार फंदे उल्टे बिन लेंगे, ए, दो, तीन, चार, इसी तरीके से बारा फंदों को फिर मोड़ आएगा फिर 4 फंदे उल्टे फिर 12 फंदों का मोग इसी तरीके से पूरी सिलाई हम बिन लेंगे इस तरीके का हमारा है मोड बन रहा है अब हम 4 लाइन सीधी सीधी बिन लेंगे उसके बाद फिर मोड निकालेंगे दो फंदे उल्टे 12 फंदे शुल्टे यह देखें बार फंदे सीधेम ने बिलने हैं दो उल्टे फिर यह चार उल्टे एक दो टीन चार उल्टे फिर 12 सीधे फिर चार उल्टे फिर 12 सीधे करके इसी तरीके से हम उपर को बिनते हुए जाएंगे चार लाइन होने के बाद फिर हम इसी तरीके से मोग निकालेंगे इस तरीके से हमारा ये बन रहा है तीन मोड हमने इसमें बना दिये हैं अब हम इसे सिधा सिधा उपर को बिन लेंगे हर चार लाइन में मोड बना रखा है चार लाइन के बाद दूसरा मोड, चार लाइन के बाद तीसरा मोड अब इसे हम उपर को सीधा सीधा बिनते हुए ले जाएंगे इसी तरीके से उपर को बिन लेंगे ये देखे इतना हमारा है हो चुका है तीन मोड बनाए हैं मोड के बाद हमने 10 लाइन सीधा बिन लिया है 10 लाइन सीधा बिनने के बाद आप 4 लाइन उल्टा उल्टा बनाऊंगे सीधी लाइन में भी और उल्टी लाइन में इसी तरीके से उल्टा उल्टा चारचा लाइन बिन लेंगे सीधी लाइन हमारी पूरी हो गई है उल्टी लाइन में भी उसी तरीके से उल्टा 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 बिन लेंगे जिस तरीके से नीचे हमने ये चार लाइन उल्टी उल्टी बिन रखे हैं इसी तरीके से उपर भी चार लाइन उल्टी उल्टी बिन लेंगे ये देखिए चार लाइन हमारी हो गई है इस तरीके से चार लाइन बना दी है अब ये फंदों को हम बंद कर देंगे दो का एक करेंगे फिर इस फंदे को इसमें डालेंगे फिर दो का एक कर लेंगे अगला फंदा बुंड़री हो फिर पीछे से इसे ले रेंगे अगला फंदा बिंड़री हो पीछे आले फंदे को इसके उपर से ले रेंगे यह देखे एक पंदा बुना एक पीछे आले पंदे को अगले आले पंदे के उपपर चला रहे हैं यह देखेगा इस तरीके से इसी तरीके से हम पूरिश लाई से बंग कर देंगे यह देखे इस तरीके का हमारा यह बन रहा है पूरे फंदे हमने यह बंद कर दिये हैं अब इसे सील देंगे अब इसे इस तरीके से हम इसे सील देंगे टिये से प्मर्व कर देंगे करु़ अब ऊज दिए झाल इसी तरीके से इसे पूरा यहां तक हम सिल दाएंगे यह देखें अब हमने यह सिल दिया है इस तरीके का बन रहा है अब इसे जो आपने टोपी वो नहीं थी इसमें जोड़ देंगे इस तरीके से इसे सिलाई के साथ सिलाई जोड़ंगे जो टोपी की सिलाई की थी और जो नीचे हमने यह सिलाई की है इसके साथ इसे जोड़ंगे यहां से जोड़ंगे जहां से हमारे आगे का हेड सुरू है यहां से इस तरीके से पूरे यहां तक इसे इसी तरीके से हम इसे सिल देंगे आपछी की देंगे अब हमारी एक है त्यार हो गई अब हमारी एक है त्यार हो गई अब है देखिए इस तरीके के हमारी टोपी बन रही है आगे इसे बनाने के लिए यह जब हम इसे बुनते हैं तो इसे बहुत टाइट बुनना पड़ेगा और एक बजार में भी यहां पर यह लगाने के लिए एक प्लास्टिक का मिलता है उसे भी आप आराम से लगा सकते हैं ताकि उसे यह मोर ने सकता इस तरीके के हमारी यह टोपी बन रही है इसे मास्क भी बन जाएगा और यह टोपी भी बनीगा अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए नए नए डिजाइनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें डिस्क्रिप्शन में मैंने फेस्बूक और इंस्टाग्राम की लिंक दिये है इसे फॉलो गया है